जैसा कि विदित है कि देश की राजधानी दिली के नजदीक हर्याना राजे में संप्रदाइक दंगा का भढ़कना और इसका गुर्गाओं वे अन्य छेत्रों में बिना रोख फोक फैल जाना तथा उस हिंसा में अनेकों लोगों के हता हात होने के साथ है धादमिक स्तल सहीत लोगों के संपतियों की भारी हानी होने से ये साबित होता है कि मनिपूर की तरह ही हर्याना राजे में भी कानून व्यवस्ता काफी बुरी तरह से ध्वस्त है तथा वहां की सरकार का खुफिया तंत्र भी निस्क्रिय है जो ये हर परकार के अति दुख़त दुर्भाग्य पूर्ण वे काफी चिंता जनक भी है साथ ही जैसा की हर्याना राज्य की सरकार का ये दावा है कि संप्रदाइक दंगा वीप आधी की यात्रा पर इनके अन्य और सयोगी संख्टनों आधी की यात्रा पर पत्राव को लेकर सुरू हुआ जिससे भी पूरे तोर से ये स्पस्ट है कि हर्याना सरकार उस यात्राव को सुरुक्षा देने में पूरे तोर से विफल रही है जबकि राजे के शाषन पर शाषन प्रखास कर खुफिया तंत्र को खास कर इन मामलों को लेकर हर प्रकार से काफी चुस्त वे दुरुस्त होना चाहिए था इतना ही नहीं बलकि यदी वहांकी राजे सरकार इस प्रस्तावीत यात्रा जलूस्वे प्रद्रशन आधी को सुरक्षा नहीं दे सकती है तो फिर सरकार दवारा इसके आयोजन की अनुमती ही क्यूं दी जाती है ये वैस सवान है जिसका जवाब हर जिम्मेवार वैस सब्वे सरकार को अपने आप से जरूर करना चाहिए पूछना चाहिए और खासकर नुह की घटना को लेकर ये लगता है कि हर्याना राजे के पास दंगा वै उसको लेकर आगे भड़क रही हिंसा को रोकने की नियत का पूरी तरह से अभाव है जो और भी चिंता जनक बात है वैसे वी चाहे मनिकुर हो या हर्याना सई अन्य राज्यों में हुई द हुई दर्दनाग वै शर्वना घटनाए दंगा एवं हिंसा आधी को राजमिती तता संकिर्ण स्वार्थ की पूर्ती का साधन बनने की अनुमती किसी भी राज्य सरकार को नहीं देनी चाहिए क्योंकि लोगों के जान मान वे मज़ब की सुरक्षा करना हर राज्य सरकार की पहली सविधानी जिम्मेवारी बनती है जो स्तानिय पुलिस के निस्पक्ष एवं परभावी प्रियोग से संभव है जैसा कि बीएसपी की सरकार ने यूपी में एक बार नहीं बलकि चार बार करके दिखाया है अपनी हकूमत चार बार यूपी में मेरे निर्टित में सरकार में रही है तो एक बार नहीं बल्कि चार बार मैंने अपनी हकूमत में वहां लोग एन ओडर बैतरिन बना के कानून का राज काइम करके वहां दिखाया है जिससे सबक लिया जा सकता है इसके इलाबा बीएस्पी की ये मांग है कि हर्याना की राजे सरकार को वहां संक्रदाइक सद्भाहव वेखभाईचारा अमन्चन आदि की बहाली का निस्पक्ष गंबीर अब इमानदात परियास तुरंती शुरू कर देना चाहिए तथा केंदर की सरकार को भी इस मामले में राजे सरकार की हर परकार से मदद को जरूर आगे आना चाहिए ताकि वहां हालात आगे ना बिगड़ने पाएं जिसकी अशंका को लेकर ही दिल्ली वे यूपी सहित अन्ने कई राज्यों में भी सुरक्षा का रेड अलर्ट कर दिया गया है जो उचित कदम भी है अंत में मैं अपनी वे पार्टी की ओर से हर्याना वे नजदीक के लगे राज्यों की जंता से भी शांती व्यवस्ता बनाने की पुर्जोर अपील करते हुए अपनी बात यहीं समात करती हूँ धन्यवाद